फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Designer Blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर। 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर Lining Fabric हमने लिया है 1 मीटर और मेन Fabric भी 1 मीटर लिया है, बनारसी Fabric लिया है। इसकी cutting पहले लाइनिंग पर करेंगे। तो यहाँ पे blouse की जो टोटल लेंथ है वो हमें लेनी है, तो 14 इंच लेनी है, 1 इंच प्लस करना है मार्जिन का, 15 इंच पे मार्किंग की और इसके जो हुक है वो हम फ्रंट पे रखेंगे। तो यहाँ पर पहले हाफ इंच की आई हुक की पट्टी के लिए मार्किंग कर लेनी है। अब शोल्डर लेना है हमें, तो शोल्डर हम 5.5 इंच ले रहे हैं। नॉर्मल जो blouse होता है डीप नेक वही हम बना रहे हैं। यहाँ पे आर्मोल भी हमने 5.5 इंच लिया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच, 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए और 1 इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई। बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे तो शोल्डर लेना है हमें 5.5 इंच, आर्मोल लेंगे 5.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच, 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए, टोटल लेंथ लेंगे 15 इंच। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वेस्ट है हमारी 28, तो उसका फोर्थ पार्ट लेना है हमें 7 इंच। 7 इंच पे मार्किंग करेंगे। 2 इंच मार्जिन का लेना है, 1 इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्मोल के साइड पे गोलाई देनी है। स्लीव्स की जो लेंथ है वो 10 इंच रखनी है। 1 इंच प्लस किया मार्जिन का, 11 इंच लेते हुए लाइन को ड्रॉ करना है और इन सभी पार्ट्स को कट करना है।
अब यहाँ पर सभी पार्ट्स हमने कट कर लिए हैं। स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्मोल को मेज़र करना है। तो पहले हम यहाँ पर प्रिंसेस कट कट करेंगे। तो आई हुक की पट्टी के लिए जो मार्किंग की है उसके साइड से हम 3.5 इंच पे मार्किंग करेंगे। यहाँ पे हम 4 इंच पे मार्किंग करेंगे। तो जैसे कि आप फ्रंट में हुक रखते हैं तो आपको यहाँ से 4 इंच लेना है 34 चेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसका जो टक्स पॉइंट आएगा वो 10 इंच पर आएगा। इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे प्रिंसेस कट का शेप दिया है। टक्स की विड्थ हम 1.5 इंच रखेंगे, लेंथ में 2.5 इंच रखना है और शेप देना है। करेंगे इसे। स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्मोल को मेज़र करना है। हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ा, बाकी जो आर्मोल है वो है हमारा 9 इंच। स्लीव्स के Fabric को फोल्ड फोल्ड रखेंगे। इसकी जो वेट है वो हमें आर्मोल लेना है, तो आर्मोल हमारा 9 इंच था। टोटल लेंथ हमने 11 इंच रखी, आर्मोल था 9 इंच। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा जॉइंट लगाना होगा। 3.5 इंच पर स्लीव्स को डाउन करेंगे। तो यहाँ पर हमें स्लीव्स को डाउन कर लेना है, इस तरीके से शेप देना है। तो यहाँ पे हमें जॉइंट लगाना होगा इसमें। स्लीव्स राउंड है हमारे यहाँ पर ट्वेल्व और सॉरी इलेवन इंच, उसका हाफ लिया, 2 इंच लिया मार्जिन के लिए। तो 7.5 इंच पे मार्किंग करते हुए इसे कट करना है। तो इसे हमने कट किया। 2 पार्ट्स में फ्रंट के लिए शेप देना है। तो शेप हम इसका बाद में देंगे जब हमने इसमें एक्स्ट्रा Fabric जॉइन करेंगे। तो मैन Fabric पर भी कट किया, अब इसे stitching करेंगे। तो Lining Fabric के साथ इन दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया है और इस पार्ट को भी लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। अब हम नेक की cutting करेंगे।
तो देखिए यहाँ पर हमने नेक की विड्थ 2.5 इंच रखी, लेंथ हमने इसकी 6.5 इंच रखी है। यहाँ पर हमें राउंड शेप देना है। तो देखिए मैं इसे नीचे के साइड से थोड़ा सा ब्रॉड कर रही हूँ, ऊपर की साइड से लेकिन हमको ब्रॉड नहीं करना है। ऊपर के साइड से हमने इसे 2.5 इंच लिया है तो उतना ही हमें लेना है। ओपन साइड को स्टिच करना है। अब प्रिंसेस कट के पार्ट को हम स्टिच करेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। नीचे के साइड इसमें हम पट्टी लगाएंगे तो पट्टी की विड्थ हम 1.5 इंच रखेंगे। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करना है। दूसरे साइड भी इसी तरीके से पट्टी लगानी है। अब हमें हुक की पट्टी लगानी है तो इसे डबल करते हुए स्टिच करना है। एक स्टिच Lining Fabric के ऊपर से करेंगे। इसे अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई। आई की पट्टी लगानी है। इसे विड्थ में हम 2.5 इंच लेते हुए हमने इसे स्टिच कर लिया। तो ये मैंने आपको बहुत बार बताई है, उसी तरीके से हमें लगानी है। अब नेक देखिए यहाँ पर हमें बराबर में रखते हुए इसे कट करना है। अब यहाँ पर हमने क्रॉस में पट्टी कट की, Lining Fabric की, डबल करते हुए नेक पर स्टिच करना है। तो इसे हमने स्टिच कर लिया। पूरे ही नेक पर कट लगाना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे कट लगाने के बाद। दूसरा नेक भी इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। दोनों पार्ट कंप्लीट हो गए। हाफ इंच की गोलाई देनी है आर्मोल के साइड पे। तो फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। की नेक की विड्थ 2.5 इंच रखनी है। लेंथ हम इसकी यहाँ पे रखेंगे 11.5 इंच। एक बॉक्स बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने इसको इस तरह से डैप करके दूसरे साइड इसकी मार्किंग ले ली है। अब नीचे के साइड हमें इसमें हल्का सा राउंड देना है।
और इसे हम कट करेंगे। तो यहाँ से हम मार्किंग करेंगे हाफ इंच पर और इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हुए इसे कट करेंगे। ये देखिए, तो हमने इसे कट कर लिया है। अब मेन Fabric को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए इसे स्टिच करना है। एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे, कॉर्नर निकाल लेना है इसका। इसके ऊपर से एक स्टिच करनी है। साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा Fabric कट करेंगे। दूसरा नेक भी इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। कट लगाना है पूरे ही नेक पर और इसे पलट कर स्टिच करना है। तो एक स्टिच Lining Fabric के ऊपर से करेंगे। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा Fabric कट कर लिया। बैक टक्स लगाएंगे, इसकी जो लेंथ है वो हम फोर इंच रखेंगे। नीचे के साइड पट्टी भी लगा ली है हमने। अब लेस लगाएंगे इसके ऊपर। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसकी जो विड्थ है वो फाइव इंच रखी है, लेंथ इसकी मैंने फोर इंच रखी है। इस तरह से स्टिच किया डबल करते हुए और इसकी जो stitching है वो सेंटर पर रखते रखना है और इसके सेंटर पर हम एक मार्किंग करेंगे, वहाँ पे हमें प्लेट्स डालनी है बो बनाने के लिए। ये देखिए इस तरह से। अब एक पट्टी बनानी है, इसकी विड्थ हमने वन पॉइंट फाइव इंच रखी है। इस तरह से दोनों साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है।
इस तरह से कट करके इसके ऊपर स्टिच करेंगे। इसी तरीके से और भी बो हमें कंप्लीट कर लेने हैं। तो इसकी लेंथ ली है वो हमने हमारी जो बैक बैक पार्ट है फिफ्टीन इंच उसके अकॉर्डिंग ली है। और इस तरीके से यहाँ पर हमें इस तरह से स्टिच करना है। और नीचे के साइड साइड में हमें यहाँ पे पट्टी लगानी है तो इसकी जो विड्थ है वो वन इंच रखी है। तो इस तरह से स्टिच किया। इसको राइट साइड पर, पहले नीचे के साइड से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। और इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए तो इसे हमने स्टिच कर लिया है। अब इसे हमें बैक पार्ट पर इस तरह से स्टिच करना है। ऊपर के साइड रखते हुए स्टिच करेंगे। साइड से भी स्टिच करना है। स्टिच कर लिया है हमने इसे। अब यहाँ पर हमें लेस लगा लेनी है। दोनों साइड लेस लगा ली, पेपर को हमें इस तरीके से निकाल देना है। बैक हमारा कंप्लीट हो गया है। स्लीव्स को हमने यहाँ पर जॉइंट लगाकर कंप्लीट कर लिया है। आर्म होल था नाइन इंच, तो नाइन इंच पर इस तरीके से कट किया। टू पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप देना है। तो अब स्लीव्स की जो डिज़ाइन है वो हम कट करेंगे। तो इसे फोर फोल्ड करा और यहाँ पे हम फोर इंच पे मार्किंग करेंगे। इस तरीके से शेप देंगे। इसे कट करना है।
मेन Fabric को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे और जो डिज़ाइन हमने कट की है उसे हम स्टिच करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने कोई भी पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं किया। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो भी आप डिज़ाइन को बना सकते हैं। एक्स्ट्रा Fabric कट करना है। इस तरह से इसकी गोलाई है वो अच्छे से निकाल लेनी है। गोलाई निकाली है, सेंटर पर बो लगाना है। इस तरीके से हम इसे स्टिच करेंगे। तो स्लीव्स भी हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है। अब हमें शोल्डर को स्टिच करना है। स्लीव्स सेंटर पर रखते हुए स्टिच करेंगे तो स्लीव्स का एक्स्ट्रा Fabric जो कट किया था उसे हमें फ्रंट में स्टिच करना है। दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। सेंटर पर पिनअप कर लिया और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा Fabric कट करना है साइड का। blouse को उल्टा करके एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। फिटिंग लगानी है सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। स्लीव्स राउंड लेना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स हमारा ये blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.